कई वर्षों पहले ऋषियों ने महर्षि वाल्मीकि से जब पूछा कि मनुष्य योनि में किस कर्म करने से कौन सा जन्म मिलता है तो उन्होंने कुछ आश्चर्यजनक जवाब दिए थे और जिनका कुछ ऋषियों द्वारा लिखे गए पुराणों में पता चलता है कि कौन सा व्यक्ति कौन सा कर्म करने से विभिन्न योनियों में जन्म लेकर उन कर्मों का फल भोगता है। पिछले जन्म में किए गए अच्छे और बुरे कर्मों का योगदान हमें इस जन्म में मिलता है, ये भी सच है। अब मनुष्य योनि ही मिलेगा या नहीं, कोई और योनि मिलेगा, ये तो आपके कर्म पर डिपेंड करता है। लेकिन कुत्ते का जन्म कौन से कर्म करने से मिलता है, आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे। महर्षि व्यास जी ने बताया कि व्यक्ति के कौन से कर्म से उसे कुत्ते का जन्म मिलता है। महर्षि व्यास के अनुसार पराई स्त्री से संबंध बनाने वाला व्यक्ति भयानक नर्क में जाता है और उसे कुत्ता, सियार, भेड़िया, गिद्ध, सांप, कौआ और अंत में बगुले के जन्म मिलता है। इसके बाद ही वह मनुष्य जन्म को प्राप्त करता है। यानी अगर आप इन तमाम बुरे कर्मों में फंसे हैं तो आपका जन्म भी कुत्ते का ही होगा, ये भी निश्चित है।